दोस्तों लास्ट वीक मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें यह डिस्कस किया था कि Ration Card में हमारा नाम है या नहीं, या फिर हमने कोई नया नाम जोड़ने या घटाने का रिक्वेस्ट किया है तो वो अपडेट हुआ है या नहीं, कैसे चेक करेंगे। तो उसी वीडियो से रिलेटेड कई सारे हमारे व्यूअर्स ने सवाल पूछा है कि Ration Card में नया नाम कैसे जुड़वाएंगे, यानी कि जुड़वाने का क्या कंप्लीट प्रोसीजर है। तो आज इस वीडियो में इसी के बारे में जानेंगे कि Ration Card में नए मेंबर्स को कैसे जोड़ेंगे। तो इसके लिए हम चलेंगे अपने Laptop स्क्रीन पर और वहां से complete information step by step देखेंगे। ये कंप्लीट स्टेप्स आप अपने मोबाइल फोन से भी कर सकते हैं।
तो दोस्तों मैं आ गया हूं अपने Laptop स्क्रीन पर और क्रोम ब्राउजर में मैंने गूगल डॉट कॉम ओपन कर लिया है। जस्ट हम सर्च बार में टाइप करेंगे Ration Card और अपना स्टेट का नाम, जैसे बिहार है तो बिहार यहां पर टाइप कर देंगे। सबसे टॉप का जो वेबसाइट है ये है बिहार Ration Card का वेबसाइट। इसी तरह से मान लीजिए मुझे झारखंड का चेक करना है तो झारखंड लिखते ही यहाँ पर सबसे टॉप पे जो Aahar dot Jharkhand dot G O V है ये है उसका वेबसाइट। अगर मान लीजिए कर्नाटका का मुझे चेक करना है तो देखिए सबसे ऊपर में जो Aahar dot K A R dot N I C ये है कर्नाटका का। तो चूंकि चलिए मुझे बिहार का अप्लाई करना है तो मैं बिहार सर्च करता हूं और सर्च करते ही जो सबसे पहला वेबसाइट है इसे हम न्यू विंडो में ओपन कर लेंगे। ओपन करते ही आप देख सकते हैं ये वेबसाइट बिहार, गवर्नमेंट बिहार का है, गवर्नमेंट ऑफ बिहार का, food and consumer protection department, government of Bihar. आप देखेंगे राइट साइड में कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं, जैसे कि आरसी इशू सिस्टम यानी कि ration card issue system, RC online और अप्लाई फॉर online आरसी। हम इस पर क्लिक करेंगे क्योंकि ये ऑप्शन है Ration Card online apply करने के लिए। तो जस्ट हम इस पर एक क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस यानी कि महत्वपूर्ण सूचना है जो कि इससे रिलेटेड है, लॉगिन क्रेडेंशियल से रिलेटेड, तो आप यहां पे पढ़ सकते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आपने मेरी पहचान पोर्टल पर साइन अप किया हुआ है तो उसी मोबाइल नंबर का यूज करके आप यहां पर लॉगिन कर सकते हैं। ठीक है, तो जस्ट यहां पे लॉगिन का ऑप्शन है, लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो लॉगिन पर क्लिक करते ही यहां पे देख सकते हैं जन परिचय वाला पोर्टल ओपन हो गया है। अब आप यहाँ पे तीन ऑप्शंस के थ्रू लॉगिन कर सकते हैं, यूजर नेम, मोबाइल नंबर और अदर्स। तो चलिए मोबाइल नंबर वाला सबसे इजी है, तो मोबाइल नंबर यहाँ पर इंटर कर लेते हैं, पासवर्ड इंटर करते हैं। मोबाइल नंबर इंटर कर लिया है। चलिए हम इसे लेस ऑथेंटिकेशन पे क्लिक कर देते हैं और साइन इन पर क्लिक करते हैं तो हमारे फोन नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी इंटर करते ही साइन इन पर क्लिक करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं कि you are not registered with RCMS portal, please registered and proceed. Okay पर क्लिक करेंगे, ये बता रहा है कि आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड नहीं है आरसीएमएस पोर्टल पर, इसलिए आपको पहले रजिस्टर्ड करना पड़ेगा। तो ये बिल्कुल सही बता रहा है, मैंने पहले कभी रजिस्टर्ड नहीं किया है। तो देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन फॉर्म यहां पर ओपन हो गया है आरसी online के लिए, यानी कि Ration Card online के लिए। अब यहां पर हमसे कुछ इंफॉर्मेशन मांगा जा रहा है, जैसे कि एप्लीकेंट नेम हिंदी में, Aadhaar number, state, district, pin code, email ID, mobile number already ले चुका है।
ये सारा इंफॉर्मेशन हम सही सही पहले फिल कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर कंप्लीट इंफॉर्मेशन सही सही फिल कर लिया है, क्रॉस चेक भी कर लिया है, कैप्चा भी फिल कर लिया है। देन सबमिट पर क्लिक करेंगे तो सबमिट पर क्लिक करते ही कुछ सेकंड का समय लेता है और उसके बाद आप देख सकते हैं कि welcome to Jan Vitran A N N online ration card portal यहाँ पर ओपन हो गया है। अब यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस हैं, क्या-क्या यहाँ पे ज़रूरी चीज़ें हैं वो पूरा डिटेल आपको यहाँ पर दिखा रहा है। क्या-क्या दस्तावेज की ज़रूरत यहाँ पर पड़ेगी पूरा इंफॉर्मेशन आपको दिखा रहा है। देखिए लिख रहा है कि नए Ration Card की अपर्याप्तता की आवश्यक दस्तावेज के लिए निर्देश। तो क्या निर्देश है आप यहाँ पर देख सकते हैं। स्कैन कॉपी आधार कार्ड का चाहिए self attested, scan copy first page of bank account का चाहिए जिसमें आपका नाम, अकाउंट नंबर और अकाउंट होल्डर का आईएफएससी कोड होना चाहिए, ये भी सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट वो भी सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। Scan copy of the family group यानी कि पहले से जो फैमिली मेंबर का Ration Card में नाम है उसका एक स्कैन कॉपी चाहिए होगा। फोटो, ठीक है, ग्रुप फोटो, और ये जेपीजी फॉर्मेट में या जेपीईजी फॉर्मेट में होना चाहिए। Scan copy of applicant signature यानी कि हमारा सिग्नेचर चाहिए होगा, वो भी स्कैन कॉपी जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में। डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, अगर कोई डिसेबिलिटी है तो उसका एक सर्टिफिकेट देना होगा सेल्फ अटेस्टेड। इनकम सर्टिफिकेट देना होगा वो भी सेल्फ अटेस्टेड, और कास्ट सर्टिफिकेट देना होगा सेल्फ अटेस्टेड। ठीक है, तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स हमें रेडी करके रख लेने हैं। ये सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी रखने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं कि अप्लाई का एक बटन है, इस पर कर्सर रखते ही न्यू अप्लाई का ऑप्शन दे रहा है। अगर पहले से अप्लाई किया हुआ है तो ट्रैक एप्लीकेशन का स्टेटस का ऑप्शन है, और अगर कोई करेक्शन करना है तो अप्लाई फॉर करेक्शन का बटन पर क्लिक करके हम करेक्शन कर सकते हैं। तो ये सेकेंड और थर्ड वाला ऑप्शन तो हम बाद में देखेंगे, पहले हम करते हैं न्यू अप्लाई वाला। अब न्यू अप्लाई पे जैसे ही कर्सर रखेंगे तो रूरल और अर्बन यानी कि शहरी क्षेत्र या ग्रामीण क्षेत्र से आप बिलोंग करते हैं। तो चलिए हम रूरल या अर्बन अपने हिसाब से यहां पर सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए हम रूरल सेलेक्ट कर लेते हैं। अब इसके बाद यहां से आपको कुछ और इंफॉर्मेशन फिल करना है, जो कि कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपका क्षेत्र होगा, अनुमंडल होगा, ब्लॉक होगा, पंचायत होगा, आवेदक का पिता का नाम, पति जो भी है वो सारा इंफॉर्मेशन, जन्म तिथि, जेंडर वगैरह, इस सारे इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे फिल करना होगा। तो दोस्तों मैंने सारा इंफॉर्मेशन यहाँ पे सही सही फिल कर लिया है, क्रॉस चेक भी कर लिया है कि कहीं पे कोई किसी भी तरह का मिस्टेक ना हो। एक चीज और ध्यान में रखने वाली बात है कि जाति प्रमाण पत्र का यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट नंबर देना पड़ेगा, आय प्रमाण पत्र का आपको सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर आपको देना पड़ेगा। तो ये ध्यान में रखना है कि जो सर्टिफिकेट आप बनवाएंगे उन दोनों का सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर इंटर कर देंगे। ये सारा इन्फॉर्मेशन हमारा डम्मी है, ये मेरा ओरिजिनल इन्फॉर्मेशन नहीं है, जस्ट मैं स्टेप से दिखाने के पर्पज से मैं यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन मैंने फिल किया है। तो जस्ट सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आगे की ओर प्रोसेस कर रहा है। अब यहाँ पर यह बोल रहा है कि your Aadhaar already exist in the following state Bihar Gaya.
तो अब ये वार्निंग इसलिए आ रहा है क्योंकि हमारा नाम ऑलरेडी Ration Card में जुड़ा हुआ है और हमारा ये आधार कार्ड भी उससे लिंक है। अब जो आधार कार्ड मैंने यहाँ पे इंटर किया है वो ऑलरेडी फेच करने के बाद ये मैसेज आ रहा है, मतलब ये नया आधार कार्ड हमारे लिए नहीं जुड़ सकता। लेकिन अगर किसी का नाम जुड़ा हुआ नहीं है तो वो इन सारे स्टेप्स को फॉलो करते हुए अपना नाम जुड़वा सकता है। तो जैसे ही सबमिट पर क्लिक करने के बाद जो है ना नेक्स्ट पेज जो ओपन होगा वहां पर आपसे वो सारे डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे जो इससे पहले सारे डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट दिखा रहा था अटेस्टेड वाला। तो वो अटेस्टेड करके जो रेडी रखा हुआ स्कैन कॉपी होगा सारे डॉक्यूमेंट्स का, वो सारे डॉक्यूमेंट्स अगले पेज पर अपलोड कर देंगे बारी बारी से, और अपलोड करने के बाद सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद जो संबंधित विभाग होगा वहां आपका ये रिक्वेस्ट चला जाएगा और जैसे ही वो वेरीफाई करेंगे और आपका सारा इंफॉर्मेशन सही पाया जाएगा, जेन्युइन पाया जाएगा, तो आपका ये रिक्वेस्ट को प्रोसेस करते हुए उस नाम को आपके Ration Card के लिस्ट में ऐड कर दिया जाएगा। और इसका स्टेटस भी कैसे चेक करना है तो वो मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया है, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं कैसे स्टेटस चेक करेंगे कि नाम जुड़ा है या नहीं है। तो बस यही था कंप्लीट स्टेप्स Ration Card में नाम जोड़ने को लेकर के। इस तरह से आप अपने नए मेंबर को Ration Card में ऐड करने का रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। तो चलिए आज तक के लिए इतना ही। इससे रिलेटेड अगर कोई सवाल हो, क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। इन सारे स्टेप्स को आप अपने मोबाइल फोन के थ्रू भी प्रोसेस कर सकते हैं। फिर मुलाकात होती है किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।